हेलो स्टुडेंट आइम कमला ठाकूर फ्रम भात्मा गंदी सिक्षन सस्थान दर्भंगा इन इस वीडियो आई विल बी टीचिंग यू क्लास फर्स्ट सब्जेक्ट एसस्टी चेप्टर फर्स्ट चेप्टर्स नेमीद माई सेल्फ सो लेट्स स्टार्ट हाँ तो बच्चो पिछले वीडियो में मैंने आपको आई डी कार्ड बनाने के लिए दिया था तो क्या आई डी कार्ड बन गया नहीं बना है तो जल्दी से बना लीजी तो बच्चो आईए आज में आपको इस चेप्टर के पेज नमर 3 में जो कुछ दिया हुआ है उसके बारे में आपको बता दूँ तो इसमें दिया हुआ है All About Myself उसके बारे में बता दूँ इसमें कुछ blank space दिया हुआ है जिसे आपको बता दूँ कि इसे कैसे फिल करना है तो बच्चो अब आप इसे अपने कॉपी में अच्छे से बना लीजे और उसके बाद कॉपी में ही इसे फिल कीजिएगा Now, First में है My Name Is तो इसके नीचे जो blank space दिया हुआ है उसमें आपको अपना नम लिखना है Next है My Birthday Is On तो इस blank space में आपको अपना date of birth लिखना है अगर आपको नहीं पता है तो अपने parents से पूछके लिख दीजेगा Now, Next है I Am Years Old इसमें आपको अपना उम्र लिखना है कि आप कितने साल के हो अगर आप 6 साल के हो या 7 साल के हो या जितने भी साल के हो आप इस box में लिख दीजेगा Now, Next है I Study In Class आप किस class में परते हो वह आपको इस blank space में लिखना है Next है I Live In आप किस गाउं में या सहर में रहते हो उसका नाम इस blank space में लिखना है Next है My Favorite मिन्स आपका फेवरेट तो इन सब चीजों में से जो आपको पसंद है फेवरेट है उसका नाम उसके सामने के blank space में लिखना है तो फर्स्ट में है बुक आपको कौन सा बुक पढ़ना पसंद है उस बुक का नाम इसमें लिखिए Second है Song आपको कौन सा सॉंग पैबरेट है उस सॉंग का बोल यह लिखिए Third में है Color तो आपको कौन सा Color पैबरेट है उस color का नाम यहां लिखिए Fourth में है Food तो आपको कौन सा खाना पैबरेट है उसे इस blank space में लिखिए एंड लास्ट है एस्पोर्ट तो आपको कौन सा एस्पोर्ट फेबरेट है आपको इसमें लिखना है हाँ तो बचो अब है how do you feel today means आज आप कैसा feel कर रहे हो अगर आप happy feel कर रहे हो तो happy के सामने के जो सामने में जो box दिया हुआ है उसमें टिक लगा दो अगर आप sad feel कर रहे हो तो sad के सामने जो box है उसमें टिक लगा दो एंड लास्ट है angry तो अगर आप आज angry feel कर रहे हो तो इसके box में टिक लगा दो हाँ तो आप लोग इसे copy में बनाईए और enjoy कीजिए हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में